साथी गम और प्यारे विद्यारतिया स्वामी विविकारण ने कहा था कि उठो जागो और तब तक नहीं दुको जब तक की लक्षे प्राप्त ना हो जाए जैसा कि आपको पता है कि आज युवा दिवस है प्रतिवर्स हम 12 जनररी को स्वामी विवकारण के जनम दिवस क्या उसे पर युवा दिवस मनाते हैं जैसा कि अभी बताया गया जो वायू के वेक से चले उसे युवा कहते हैं वायू युवा यू को पीछे कर दो वा को आगे कर दो वायू युवा स्वामी वेकानंद का जनम 12 जनवरी 1863 को कलकत्ता में हुआ उनके बच्पन का नाम नरेंदर नाथ दत था उनके पिता विश्वनाथ दत थे और उनकी माता भूनेश्वरी देवी थी स्वामी वेकानंद की शिक्षा सन 1871 में आठ साल की उम्र में नरेंदर नात्र ने इश्वर चंद्र विद्या सागर के मेट्रो पॉलिटियन सरस्तान में धाखलिया लिया जहां वे इसको जाना शुरू हुए 1879 में कलकत्ता में वो एक मात्र छात्र थे जिनोंने प्रेजिदेंसी कॉलेज और कलकत्ता पर्वेश परिक्षा में पर्थम अंग डिविजन प्राप्त किये उनको पढ़ने का बहुत ही ज़्यादा शोग था वे दर्शन, धर्म, इतिहास, सामाजिक विज्ञान, कला और साइटे साइट, विशों के उच्छाई पाठक थे नरेंदर को भारती सास्त्र संगीत में प्रसिक्षित किया गया था नरेंदर ने पस्चिमी तर्क, पस्चिमी दर्शन और यूरोबिय साइटे का अध्यान जर्नल असेम्बली इंस्ट्यूशन से किया 1881 में उन्हें ने ललीत कला की परिक्षा उत्रिन की और 1884 में कला इसना तक की डिग्री पूरी कर ली नरेंदर ने डेविड हूं, इमेनोल कांट, जोहन गोटलिप, बारुक स्पेंजो, जोज डबली हैजल, और्थर, ओगेस्ट कांटो, जोन इस्टोट मील और चास डार्विन के अध्यान पर काम किया उन्होंने स्पेंजर की किताब एजुकेशन का बंगाली में अलुवात किया ये हरवट स्पेंजर के विकासवाद के सिद्दान से काफी ज़्यादा प्रभावित थे पस्चिमी दार्शिनों को के अध्यन के साथ ही इन्होंने संस्कृत गरंथों और बंगाली साइत्ये को भी शीखा स्वामे वेकानन ब्रहम समाज से प्रभावित थे ब्रहम समाज की इस्तापना राजा राम मोहंडरोय ने की इसके साथ ही साथ वो केशल चंद्र वित्या सागर से भी जुड़े हुए थे 1881 से लेखे 1884 के दोरान ये सैंस बैंड आफ होग से जुड़े हुए रहे जो युवाओं में धुम्रपान और सराप पीने से मना करता था अपने गुरू राम कृष्न पराम हंस की रुट्यू के बाद उन्होंने 1886 में राम कृष्न मठ की इस्तापना की स्वामी वेकानन अपना जीवन अपने गुरू राम कृष्न पराम हंस को समर्पित कर चुके थे जब उनके गुरु राम हंस बहुती ज़़ा बिमार हुए तो स्वावी वेकानन्द अपने गुरु की शेवा में घर और भोजन छोड़ कर लगे रहे स्वावी वेकानन्द विदेश में जापान, चाइना, कनाडा की यातरा में निकल गए सन 1893 में वो शिकागो की धर्म संसद में पहुचे, उस समय मात्र उनकी आयू तीश वर्ष की थी, शिकागो में अमेरिका के विशु धर्म समयलन में हिंदू धर्म का प्रतिनिदित्व किया और उसे सारु भोमिक पहचान दिलवाई स्वामी वियकानन ने यहाँ पर एक बहुती जोरदार और प्रभावसाली बासन दिया जिसकी सुरुवात उन्होंने मेरे अमीरे की भाईयों और भहनों से की इसी बाशन में उन्होंने कहा कि विभिन नदियां भिन-भिन इस्तरोतों से निकत कर समुद्र में मिल जाती हैं उसी प्रकार है प्रभू भिन-भिन रूची के अनुसार विभिन पेड़े मेड़े अत्वा सीधे रास्ते से जाने वाले लोग अंत में मुझ में ही आकर मिल जाते हैं आगे कहते हैं जो कोई मेरी ओर आता है चायो किसी वी प्रकार्ट से हो मैं उसको प्राप्त होता हूँ लोग भिन भिन मार्ग द्वारा पेतन करते हुए अंत में मेरी ओर ही आते हैं 4 जुलाए 1902 को मात्र 49 साल की उम्र में स्वामी वेकानन ने इस दुनिया से अलविदा कह दिया संसिप्ट जीवन कौल में स्वामी वेकानन ने जो काम कर गए वो आने वाली सतापदियों तक हमारी पीडियों का मार्ग दर्सन करता रहेगा उन्होंने मूर्ति पूजा, अंध्विश्वास, आडम पर और नशे का विरोध किया स्वामी वेकानन ने महीलाओं को समाज में बराबरी पर जमकर समर्थन किया महात्मा गांधी को आजादी के लड़ाए में जो जन समर्थन मिला वो विवेकानन के आवान का ही फलता इस प्रकार वे भारते स्वतन कता संग्राम के एक प्रमुख प्रेणा इस त्रोथ की रूप में आए स्वामी वेकानन के जो सिक्षा के दर्सने और कुछ इस प्रकार है शिक्सा ऐसी हो जिससे बालक का साररिक, मानसिक और आत्मिक विकास हो सके शिक्सा ऐसी हो जिससे बालक के चरित्र का निर्मान हो, मन का विकास हो, बुद्धी विक्षित हो सके और बालक आत्म निर्वर बने भालक और बालिकाओं दोनों को समान शिक्षा देनी चाहिए धार्मिक शिक्षा पुस्तकों से न देकर आच्रण और संस्कारों दोरा देनी चाहिए पाटे करम में लोकिक और पारलोकिक दोनों प्रकार के विश्यों को इस्तान देना चाहिए शिक्षक में छात्र संबंद अधिक से अधिक निकट होना चाहिए देश की आर्थिक प्रगत्य के लिए तक्निकी शिक्षक की वेवस्ता की जाए मानी बिए एम राश्ठी शिक्षा परिवार से शुरू करनी चाहिए शिख्षा A.C.O. जो सीखने वाले को जीवन संगर से लड़ने की शक्ती दे राश्टी युवादिवस 2023 की थीम इट्स ओल इन दा माइंड रखी गई है अंत में स्वामी वेकनन्द की कुछ अन्मोल वचन है खुद को कमजोर समझना सबसे बड़ा पाप है एक समय में एक काम करो और ऐसा करते समय अपनी पूरी आत्मा और अपनी पूरी शक्ति उसमें लगा दो और बाकी सब कुछ भूल जाओ जो कुछ भी तुमको कमजोर बनाता है जो कुछ भी तुमको कमजोर बनाता है चाहे वो साररिक हो, चाहे बॉद्दिक हो या मानसिक उसे जहर की तरह त्याग दो, चिंतन करो, चिंता नहीं, नए विचारों को जन्म दो, और अंत में हम जो गोते हैं वो कारते हैं, हम स्वएव अपने भाग्ये की निर्माता हैं, उठो, जागो, और तब तक नहीं रुको जब तक की लक्षे प्राप्त ना हो जाए धन्यवाद